आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which one of the following is called pond silk? पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा pond silk हिसाब से जाना जाता है। तो बेसिकली pond silk जो है वो है स्पाइरोगायरा, क्योंकि स्पाइरोगायरा जो है ये पॉन्ड्स में बहुत ज़्यादा ही ग्रो किए हुए दिखाई देते हैं और ये पूरे पॉन्ड को क्या करते हैं कि एकदम से कवर अप कर लेते हैं, जिससे कि क्या होता है कि पॉन्ड का एकदम से ग्रीन कलरेशन जो है वो दिखाई देता है और यही ग्रीन कलरेशन की वजह से पॉन्ड का ऑक्सीजन लेवल जो है वो एकदम से डिक्रीज हो जाता है और बाकी ऑर्गेनिज्म जो है वो लिव नहीं कर पाते हैं। और अगर इनका स्ट्रक्चर देखें तो वो होता है सिल्की, स्मूथ टेक्सचर इनमें दिखाई देता है और साथ ही क्या होता है कि यहाँ पे लॉन्ग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो है वो भी पाया जाता है। इसीलिए इन स्ट्रक्चर्स जो कि स्पाइरोगायरा में पाए जाते हैं, इसी स्ट्रक्चर्स के वजह से उनको pond silk के नाम से जाना जाता है। तो इसीलिए हम लोग फर्स्ट ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक करेंगे जो कि करेक्ट हो जाएगा। बाकी अगर देखा जाए तो फ्यूकस, म्यूकॉर और नॉस्टॉक ये तीनों जो है ये सॉइल में पाए जाते हैं और या फिर हम कह सकते हैं कि वेट प्लेसेस में पाए जाते हैं, इसीलिए इनको pond silk के नाम से नहीं जाना जाता है। तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो है स्पाइरोगायरा और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।